अरे नैतिक, तू यहाँ क्यों पढ़ रहा है? क्या करूँ दोस्त, घर की बिजली कट गई है। अच्छा तो तेरे बाबा ने इस बार भी बिजली का बिल नहीं भरा है ना? आ, हाँ वो पिछले महीने माँ की तबीयत बहुत खराब हो गई थी। बाबा के सारे पैसे माँ के इलाज पर खर्च हो गए। वैसे तू इस वक्त यहाँ क्या कर रहा है? मैं तेरे पास ही आ रहा था। मुझे मेरी किताब वापस चाहिए थी। वो क्या है ना, कल से मेरी नई कोचिंग स्टार्ट हो रही है तो मुझे वो किताब लेकर जानी होगी। क्या? पर अभी तो पूरे पाँच पेज बाकी हैं इस किताब के, जो मुझे हल करने हैं। <laughs> अरे यार, पूरी किताब तो तू हल कर ही चुका है। अब ये लास्ट के पाँच पेज छोड़ भी देगा तो क्या फ़र्क पड़ जाएगा? नहीं शिवम, ये लास्ट के पेजेस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इनमें पूरी बुक की शॉर्ट एक्सरसाइजेज हैं। बस आज रात और रहने दे, मैं वादा करता हूँ, कल सुबह खुद तेरे घर आकर किताब दे जाऊँगा। नहीं तो घर मत आना। अगर मेरी मम्मी को पता चल गया कि इतनी महँगी किताब से खुद पढ़ने के बजाय मैंने तुझे दे रखी थी तो बहुत डांट पड़ेगी। तू मुझे अभी दे दे। अच्छा तो बस थोड़ी देर रुक जा, मैं बस ये ये वाला पेज जल्दी से हल कर लेता हूँ। ओफो नैतिक, यार मुझे घर जाना है, मेरे सारे कज़न आए हुए हैं, रात में हॉरर मूवी देखने का प्लान है। तू ये नाटक छोड़ और मुझे मेरी किताब वापस कर।
इतना कहकर नैतिक का दोस्त शिवम खुद ही अपनी किताब वहाँ से उठा लेता है और अपने घर चला जाता है। नैतिक उस किताब के आखिरी पेज भी हल करना चाहता था, लेकिन वो नहीं कर सका। समस्या ये थी कि वो खुद की किताब भी नहीं खरीद सकता था, क्योंकि वो एक बहुत ही गरीब परिवार से था। उसके पिता कबाड़ का काम करते थे और माँ की तबीयत ज़्यादातर खराब ही रहती थी। अपनी पढ़ाई का खर्च नैतिक खुद ही उठा रहा था। वो सुबह के वक्त कॉलेज जाता और शाम को ट्यूशन्स पढ़ाता था। नैतिक को बचपन से ही पढ़ने का बहुत शौक था। पढ़ लिख कर वो कामयाब बनना चाहता था, लेकिन ये सब उसके लिए बिल्कुल भी आसान नहीं था।
नैतिक, आज बड़ी जल्दी आ गया। क्या हुआ? अपने घर की तरह सड़क की लाइट भी चली गई क्या?
नहीं बाबा, पर वो किताब चली गई। मेरा मतलब है शिवम अपनी किताब वापस ले गया।
नैतिक का उदास चेहरा देखकर उसके माता पिता भी उदास हो गए, लेकिन वो उसके लिए कुछ नहीं कर सकते थे और ये बात नैतिक भी जानता था। फिर अगले दिन नैतिक बस कॉलेज के लिए निकलने ही वाला था, लेकिन तभी अचानक कुछ देखकर रुक गया।
बाबा, ये किताब किसकी है?
है अब क्या कहा किताब? आ, हाँ कल कई घरों से कबाड़ खरीद कर लाया था। आ, शायद उसी में आई होगी। तू देख ले अगर तेरे काम की है तो रख ले इसे।
हाँ बाबा, ये तो मेरे बहुत काम की है। आपको पता है ये यूपीएससी की तैयारी की किताब है। मतलब इसको पढ़ के मैं कलेक्टर बन सकता हूँ।
<laughs> क्या कहा कलेक्टर? बिटुआ, तू एक कबाड़ी का बेटा है। इतने बड़े सपने मत देख।
नहीं बाबा, मैंने एक किताब में पढ़ा था, सपने उन्हीं के पूरे होते हैं जो उन्हें सोती आँखों से नहीं, बल्कि जागती आँखों से देखते हैं। इसके अलावा और कुछ मायने नहीं रखता।
इतना कहकर नैतिक ने उस किताब को अपने बैग में रख लिया और वो कॉलेज के लिए निकल गया।
यस तो आप लोगों के पास दस मिनट का वक्त है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ओके?
अरे ये ऐसे नहीं नहीं, ऐसे तो आंसर नहीं आएगा। क्या होना चाहिए? ओफो, ये तो समझ ही नहीं आ रहा।
ये ये तो बहुत आसान है, तुम इतना भी नहीं कर सकते क्या? नैतिक ने फ़ौरन पलट कर देखा, लेकिन वहाँ कोई भी नहीं था। बाकी स्टूडेंट्स अपना काम कर रहे थे और प्रोफेसर भी उससे काफ़ी दूर थे।
शायद मेरा वहम था। हाँ तो इसे,
इसे अंडर रूट करो, तभी आएगा आंसर।
अरे हाँ।
नैतिक फ़ौरन उसी तरीके से सवाल को हल कर देता है।
अरे वाह नैतिक, तुमने तो बड़ी जल्दी सॉल्व कर दिया, वेरी गुड।
तारीफ़ पाकर नैतिक को अच्छा लगा, लेकिन अभी भी उसे ये समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो आवाज़ किसकी थी जिसने उसकी मदद की। फिर कुछ देर बाद,
काव्या, एक बात बताओ, जब तुम्हें वो सोल्यूशन आता था तो तुमने खुद क्यों नहीं किया सबसे पहले? मेरी हेल्प क्यों की?
क्या कह रहे हो नैतिक? मैंने कब तुम्हारी हेल्प की? सच तो यह है कि सर के समझाने के बाद भी मुझे अब तक कुछ समझ नहीं आया है। काव्या वही लड़की थी जो क्लास में नैतिक के ठीक पीछे बैठी थी। नैतिक को लगा कि वो आवाज़ उसी की थी, लेकिन ऐसा तो था ही नहीं। नैतिक सारा दिन इसी उलझन में रहा, फिर उसके घर पहुँचने के बाद। ओफो, कितनी गर्मी है, मुझे मुझे बाहर निकालो।
अब ये ये तो वही आवाज़ है, और शायद ये मेरे बैग से,
नैतिक का अंदाज़ा बिल्कुल सही था, वो आवाज़ नैतिक के बैग से ही आ रही थी। नैतिक ने फ़ौरन अपना बैग खोलकर देखा।
इसमें तो बस किताबें हैं, फिर वो आवाज़,
वो आवाज़ मेरी ही थी, अब मुझे बाहर निकालोगे कृपा करके? नैतिक को अपने कानों पर विश्वास नहीं हुआ। सुबह जो किताब उसने अपने पिता के लाए हुए कबाड़ से उठाई थी, वो असल में बोल सकती थी। नैतिक ने फ़ौरन उस किताब को बैग से बाहर निकाला और बोला,
ये ये तुम बोल रही थी क्या?
हाँ तो और क्या? देखो साफ़ साफ़ सुन लो, दोबारा मुझे अपने इस बैग में मत रखना, अंदर बहुत ही गर्मी है। देखो, पसीने से मेरे सारे पेज गीले हो गए।
ले, लेकिन ये कैसे हो सकता है? तुम तुम तो एक किताब हो, बस एक किताब।
हाँ एक किताब तो हूँ मैं, लेकिन अब से तुम्हारी अच्छी दोस्त भी हूँ, अगर तुम चाहो तो।
मुझे मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। कहीं ये सब सपना तो नहीं?
नहीं, ये वक्त सपने देखने का नहीं, बल्कि उन्हें सच कर दिखाने का है। मैं जानती हूँ तुम्हारा पढ़ाई में बहुत मन लगता है ना, लेकिन पैसों की कमी की वजह से तुम कोचिंग नहीं कर सकते और ना ही महँगी महँगी किताबें खरीद सकते हो। तो आज से मैं तुम्हारी मदद करूँगी। तुम्हें जहाँ जो भी समझ नहीं आएगा, मैं तुम्हें समझाऊँगी।
अच्छा और तुम ये क्यों करोगी मेरे लिए? मतलब इसके बदले तुम्हें क्या चाहिए मुझसे?
चाहिए तो सही, लेकिन वो मैं तुम्हें वक्त आने पर ही बताऊँगी।
नहीं, मुझे अभी बताओ।
लगता है तुम मुझसे दोस्ती नहीं करना चाहते तो फिर ठीक है, कोई बात नहीं, मैं अपने लिए कोई और दोस्त ढूंढ लूँगी जिसे मेरी सच में ज़रूरत हो। इतना कहकर वो किताब वहाँ से जाने लगती है, लेकिन नैतिक आगे बढ़कर उसे उठा लेता है।
नहीं तुम मत जाओ, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है।
नैतिक उस किताब को अपने पास रख लेता है और उसके jadui होने के बारे में किसी को नहीं बताता। वो अकेले में उस किताब से पढ़ता और सबसे अच्छी बात यह थी कि अब वो अकेला होकर भी कभी अकेला नहीं था।
अरे वाह, कमाल हो गया। ये तो कितना आसान हो गया। Thank you दोस्त।
You most you are most welcome. अच्छा चलो, अब मैं तुम्हारा टेस्ट लेती हूँ। इस पूरे हफ़्ते जो कुछ भी पढ़ा उस सब का।
क्या अभी? लेकिन मैं तैयार नहीं हूँ।
खुद पर भरोसा रखो, मैं जानती हूँ कि तुम तैयार हो। इसी तरह वो किताब नैतिक की मदद करने लगी और नैतिक खूब अच्छे से पढ़ने लगा। इसके साथ ही अब वो बहुत खुश भी रहने लगा। वो किताब हमेशा नैतिक के साथ ही रहती थी। फिर एक दिन, नहीं रुक जाओ, यहाँ से नहीं, ऊपर पुल पर से रोड पार करो।
अरे पुल पर से तो बहुत टाइम लग जाएगा और अभी इतना ट्रैफ़िक भी नहीं है।
नहीं, मैंने जो कहा वैसा ही करो, वरना वरना मैं तुम्हें छोड़कर चली जाऊँगी, समझे?
अच्छा अच्छा ठीक है, पुल से ही चलते हैं।
नैतिक पुल पर से सड़क पार करता है। फिर वो एक जगह जाकर बैठ जाता है, जहाँ उसके और किताब के अलावा और कोई नहीं था। अब यहाँ क्यों बैठ गए? कॉलेज नहीं जाना क्या?
कॉलेज जाकर अब कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि मैं क्लास के लिए पहले ही लेट हो चुका हूँ, तुम्हारी वजह से।
मेरी वजह से? आ हा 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 घर से तुम लेट निकले तो गलती किसकी हुई?
अब मुझे सबके बारे में बात नहीं करनी। देखो, मैं आज तुमसे सब कुछ जानना चाहता हूँ। आज तुमने जब मुझे सड़क पार करने से रोका तो मुझे पहली बार तुम्हारी आवाज़ में डर सुनाई दिया। मुझे बताओ क्या बात है?
ठीक है तो सुनो, असल में मुझमें कोई जादू नहीं है, बल्कि मैं तो एक आत्मा हूँ। मेरा नाम आभा है। जब मैं ज़िंदा थी तब मुझे भी तुम्हारी तरह पढ़ने का बहुत शौक था और मेरा परिवार भी तुम्हारी तरह ही गरीब था, लेकिन फिर भी मैं पढ़ लिख कर एक आईएएस ऑफिसर बनना चाहती थी।
माँ, देखो, आखिरकार मुझे किताब मिली गई, लेकिन लाइब्रेरी से बस कुछ ही दिनों के लिए मिली है। तो अब से प्लीज़ मुझे बिल्कुल भी डिस्टर्ब मत करना। हाँ हाँ ठीक है, लेकिन उससे पहले हाईवे वाले मंदिर चली जा, वहाँ भंडारा है तो जाकर सबके लिए वहाँ से खाना ले आ। इस बहाने एक दिन का राशन ही बच जाएगा। ठीक है माँ, और ऐसा करती हूँ, ये किताब भी ले जाती हूँ। जब तक मेरी बारी आएगी तब तक थोड़ा बहुत पढ़ ही लूँगी। मैं घर से निकल गई, लेकिन रास्ते में हाईवे पार करते हुए एक गाड़ी ने मुझे कुचल दिया। मेरी लाश कई घंटे तक हाईवे पर पड़ी रही और मेरी आत्मा वो मेरी इस किताब में समा गई। तब से मैं भटक रही हूँ किसी ऐसे की तलाश में जो मेरे सपने को पूरा कर सके और फिर मुझे मुक्ति मिल सके।
ओह, बहुत बुरा हुआ तुम्हारे साथ। तो इसका मतलब तुम मेरी मदद
हाँ नैतिक, तुम्हें देखते ही मैं समझ गई थी कि तुम ही मेरी मुक्ति का ज़रिया बन सकते हो। तुम बहुत अच्छा कर रहे हो। मुझे पूरा भरोसा है कि तुम यूपीएससी आराम से क्लियर कर सकते हो और सब कुछ बदल सकते हो। इसके बाद नैतिक पढ़ाई में और भी मेहनत करने लगा और पूरी उम्मीद के साथ यूपीएससी का एग्ज़ाम देता है। फिर आखिरकार नैतिक वो कर दिखाता है जिसकी उम्मीद उस किताब के अलावा किसी और को नहीं थी। क्या बात है नैतिक, तुमने इतनी अच्छी रैंक ली है, तुम आईएएस अधिकारी बनने वाले हो। अब तो सब कुछ बदल जाएगा, लेकिन फिर भी तुम खुश नहीं लग रहे।
कैसे खुश रह सकता हूँ? अब तुम तुम जो चली जाओगी ना मुझे छोड़कर।
मुझे तो जाना ही था नैतिक, और ये सब तुम्हारी मदद के बिना नहीं हो पाता। Thank you so much. याद रखना नैतिक, भले ही आज के बाद ये किताब तुमसे बातें ना कर पाए, लेकिन ये तुम्हारी दोस्त हमेशा रहेगी। नैतिक आँखों में आँसू लिए उस किताब को सीने से लगा लेता है। इसके बाद उस किताब ने फिर कभी नैतिक से बात नहीं की, क्योंकि अब वो बस एक साधारण किताब थी। लेकिन जल्द ही नैतिक ने उस किताब में जान फूंकने का तरीका ढूंढ लिया। उस किताब को अपने जैसी दूसरी कई जरूरतमंदों की मदद का ज़रिया बनाकर। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारी kahaniyan देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिएगा।